हेलो दोस्तों, मेरे चैनल में स्वागत है। मैं बहुत दिन से वीडियो नहीं बना रहा था क्योंकि थोड़ा प्रॉब्लम था, तो फिर से आ गया। मैंने देखा था zelio का आप लोगों को बहुत डाउट था, तो मैं आज zelio का बारे में ही बताऊंगा। नेक्स्ट मैं zelio वाईफाई के बारे में बताऊंगा। आज देखिए ये zelio double one double zero sine wave है जो नाइन हंड्रेड वी ए का है, ठीक है ना। तो ये नाइन हंड्रेड वी ए का यूपीएस है, ये डबल वन डबल जीरो इसका मॉडल नंबर है, ठीक है ना। कभी आप परचेस करने जाते हैं तो आपको बोलता है कि ये वन के बी ए का है। ये एक्चुअली वन के बी का नहीं है, ये नाइन हंड्रेड वी ए का है, ठीक है ना। डबल वन डबल जीरो इसका मॉडल नंबर है, ठीक है ना। ये सेवन हंड्रेड वाट्स तक लोड लेता है, सेवन हंड्रेड वाट्स तक ये लोड लेता है, सेवन ट्वेंटी तक, सेवन हंड्रेड तक, ठीक है ना। तो आज इसका हम थोड़ा डिस्प्ले कॉन्फ़िगरेशन और पीछे का जो सिस्टम है सब कुछ बताएंगे हम। तो जो डबल वन डबल जीरो तो मॉडल नंबर है, समझ लिए, नाइन हंड्रेड वी ए है, सेवन हंड्रेड वाट्स का लोड लेता है ये, ठीक है। और इसका थोड़ा अगर डिस्प्ले अगर समझेंगे हम, फोकस नहीं हो रहा है। हाँ देखिए, ये जो ऊपर का आपको प्लग सिंबल देख रहा ना, ये आपका मेंस अवेलेबल होगा तो ये प्लग सिंबल प्लग सिंबल होगा, ठीक। इसमें कोई शोर शराबा बीप वीप का कुछ साउंड नहीं आएगा मेन जाने आने का टाइम पे, ठीक है ना। जैसे कि हमारा इको बोल्ट में फाइव टाइम बीप होता है करंट जा, जाने को, और वन टाइम बीप होता है करंट आने को, इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है, इसमें सिर्फ डिस्प्ले है। ये प्लग सिंबल जो है ये आपका कर मेंस अवेलेबल का है। ये आपका मोड सिलेक्शन का इको मोड है कि यूपीएस मोड है, मैं आगे जाके बताऊंगा इको यूपीएस मोड क्या है। ये आपका बैटरी स्टेटस है, बैटरी फुल है अभी, ठीक है ना। इधर नंबर आता है, अभी बैटरी फुल है बोल के नंबर नहीं है, ठीक है ना। अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि ये नंबर कैसे आता है। तभी देखिए मेंस अवेलेबल है, ये मोड स्टेटस मोड इको में है, ये बैटरी है, बैटरी चार्ज फुल है क्योंकि इधर नंबर काउंटिंग नहीं दिखा रहा है। अभी मैं इधर से अगर मेंस ऑफ करूँगा, देखिए जैसे ही मैं मेंस इधर से ऑफ किया, ये प्लग सिंबल चला गया, मेरा बैकअप टाइम दिखा दिया। मेरे पास अभी ज़्यादा लोड नहीं है, बस एक लाइट ही जल रहा है ट्वेल्व वाट का। तो मेरा देखिए ये दिखा रहा है four hour thirty seven minute ये चलेगा, ठीक है। ये बैटरी से बैकअप ले पाएगा। देखिए ये zelio का ना मैं एक बताता हूँ, पहली जैसी पावर जाएगा ना ये आपको nine hour ninety nine minute backup दिखाएगा, ठीक है ना। लेकिन वो इतना नहीं दिखाएगा, जैसी दो मिनट होगा वो परफेक्ट रीडिंग दिखाएगा, ठीक है ना। क्यों दो मिनट तक परफेक्ट, क्योंकि जब ये चार्जिंग में रहता है बैटरी तो उसका thirteen, thirteen point nine, thirteen point eight तक वोल्टेज चला जाता है, ठीक है ना। चार्जिंग में जैसे इमीडिएटली पावर चला जाता है तो वोल्टेज कम होने को ट्वेल्व फाइव तक आने को थोड़ा टाइम लगता है, ट्वेल्व फाइव तक ही हमको करेक्ट रीडिंग मिलता है। तो जैसे ट्वेल्व फाइव तक आता है उसका अपना रीडिंग बता देता है, ठीक है ना। तो पहले जो रीडिंग दिखाया वो आपको गलत है, एक टू मिनट आपको वेट करना पड़ेगा परफेक्ट रीडिंग के लिए, तब भी आपको परफेक्ट रीडिंग देगा। अभी देखिए four hour thirty seven minute backup दे रहा है, मीन्स बैकअप देगा वो ये, ये लोड पे। अगर मैं लोड ज़्यादा करूँगा तो कम ज़्यादा हो सकता है, मैं दिखाऊंगा। ये प्लग सैम्पल नहीं है, मीन्स मेंस नहीं है। देखिए बैटरी नीचे से ऊपर से नीचे की तरफ आ रहा है। अब थोड़ा देखेंगे, ध्यान देखें, कुछ सेकंड के बाद बाद बैटरी डिस्चार्ज दिखा रहा है। देखिए बैटरी डिस्चार्ज ऐसे हो रहा है, दिखा रहा है कि बैटरी डिस्चार्ज पावर अवेलेबल नहीं है। ये तो आपका स्विच है, ठीक है ना। अगर स्विच ऑन रहेगा तो स्विच ऑन रहेगा तो ब्लू कलर का लाइट जलेगा, स्विच ऑफ रहेगा तो ब्लू कलर का लाइट नहीं जलेगा, ठीक है। स्विच का क्या फंक्शन होता है, अगर मेन पावर अवेलेबल है तो स्विच ऑन रहे ऑफ रहे इसका कोई मतलब नहीं है, उसका कोई चार्जिंग का भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, आपका पावर का भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अभी तो मैंने स्विच बंद कर दिया इधर से, तो मेन पावर बंद कर दिया। अभी अगर मैं स्विच बंद करूँगा मेरे घर का लाइट चला जाएगा। तो ये स्विच तभी काम करता है जब पावर चला जाएगा, ठीक है ना। पावर चला जाएगा तो ये स्विच अगर ऑफ रहेगा तो पावर जाएगा तो ऑटोमेटिक ऑन नहीं होगा आपका लाइट, ठीक है ना। तो जैसे ही स्विच ऑन करेंगे तो ऑन होगा। और अभी पकड़ लीजिए पावर है मेरे पास, अब जैसे ही पावर, पावर ऑन करने के कुछ सेकंड बाद, फाइव सेकंड बाद ये मेन सैम्पल आ गए, ठीक है ना। अभी ये चार्जिंग दिखाएगा, देखिए कुछ टाइम लेता है चार्जिंग के लिए भी, ठीक है ना। ये चार्जिंग दिखा रहा है, हो रहा है, लेकिन चार्जिंग नहीं हो रहा है, कुछ टाइम लेता है, एक ten second eight second time लेता है, इसके बाद वो चार्जिंग टाइम शो करेगा। अभी देखिए तब तक मैं स्विच का बता देता हूँ। अभी देखिए स्विच में अगर ऑफ़ करूँगा कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, देखिए मेरा लाइट जल रहा है, ठीक है, मेरा लाइट जल रहा है, कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। मीन्स पावर अवेलेबल होगा तो ये स्विच का कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। जैसे ही पावर चला जाएगा, ये स्विच अगर ऑफ रहेगा तो आपका जो मेन पावर है वो बंद हो जाएगा, ठीक है। और इधर देखिए बैटरी चार्ज हो रहा है लेकिन मेरा टाइमिंग नहीं शो कर रहा है। क्यों? क्योंकि बैटरी इतना ज़्यादा डिस्चार्ज नहीं हुआ कि उसको टाइमिंग शो करा है, ठीक है ना। ये थोड़ा देर बाद ये टाइमिंग भी बंद हो जाएगी क्योंकि मेरा एक ही लाइट था तो बैटरी उतना डिस्चार्ज नहीं हुआ, ठीक है। तो मैं स्विच इसको ऑन कर देता हूँ। अभी थोड़ा फीचर फंक्शन के बारे में थोड़ा देख लेते हैं। ये देखिए ये आपका बाईपास है, ठीक है ना। देखिए ये हमेशा नॉर्मल मोड पे रहेगा, ये हमेशा नॉर्मल मोड पे रहेगा, नीचे इसका बाईपास है, ठीक है ना। इसको दिखा दो, देखिए नीचे बाईपास मोड है, तो हमेशा ये नॉर्मल मोड पे ही रहेगा। जब भी यूपीएस रनिंग कंडीशन में रहेगा नॉर्मल मोड पे ही रहेगा। पकड़ लीजिए कुछ वजह से यूपीएस ख़राब हो गया, उसी चीज़ की वजह से यूपीएस ख़राब हो गया, तब आप उसको देखिए मेरा बैटरी के तब दिखा देता हूँ। देखिए मेरा बैटरी में क्या शो कर रहा है, मैं आपको लाइट ऑफ करके देखिए एक मिनट में बैटरी फुल चार्ज हो जाएगा। अभी शो कर, अभी बैटरी फुल चार्ज हो गया, एक मिनट में दिखा रहा था, वो मेरा बैटरी उतना डिस्चार्ज नहीं हुआ बोल के नहीं दिखा रहा है, ठीक है। बाईपास का मैं आपको दिखा दूँ, अगर यूपीएस ख़राब हो गया, कभी नहीं चल रहा है, क्योंकि इसमें कुछ रिले सिस्टम नहीं है, इसमें S C A to S C A लगा है, ठीक है ना। तो अगर बैटरी नहीं रहेगा तो वो ये बैटरी डिस्चार्ज हो जाएगा, कुछ यूपीएस में फॉल्ट आएगा, डायरेक्ट बाईपास नहीं करेगा। जैसे हमारा सुकेम का नॉर्मल इन्वर्टर जो डायरेक्ट बाईपास कर देता है, बैटरी नहीं भी रहे, ये ऐसा नहीं होगा, ठीक है ना। तो इसको आप नीचे की बाईपास की तरफ करके बाईपास कर सकते हैं आप, ठीक है ना। जब तक टेक्नीशियन नहीं आता, आपका घर का लाइट तो चलना है, बाईपास कर सकते हैं, ठीक है। नहीं तो आपका एमसीबी है, मेंस के एमसीबी, अगर किसी किसी की वजह से शॉर्ट सर्किट होता है, कुछ होता है, तो ये गिर जाएगा आपका, ठीक है ना। तो मैं इसको गिरा के दिखाता हूँ और इसको भी बाईपास करके दिखाता हूँ क्या होता है। देखिए जैसे मैं इसको बाईपास किया, जैसे मैं इसको बाईपास किया, बैकअप मोड में चला आया, ठीक है ना। बाईपास किया तो बैकअप मोड में चला आया। देखिए मेंस पावर चला गया, ये बैकअप मोड में चला आया, लेकिन मेरा जो लाइट है वो बैकअप मोड में नहीं जल रहा है, ये आपका बाईपास मोड में जल रहा है। मैं आपको दिखाता हूँ स्विच बंद करके, देखिए मेरा लाइट नहीं बंद हुआ, मेरा लाइट चला है, ठीक है ना। वो बाईपास हो रहा है मेन से, यूपीएस ख़राब हो गया तब मेन से बाईपास कर सकते हैं, उसको कोई यूपीएस से लेना देना नहीं है। तो मैं स्विच ऑन रखता हूँ, मैं आपको हर एक चीज़ दिखाता हूँ। अभी मैंने बाईपास नॉर्मल कर दिया, ठीक है। और ये एमसीबी है, अगर एमसीबी ट्रिप होता तो डिस्प्ले में क्या शो होगा मैं ये भी दिखाता हूँ। पकड़ लीजिए एमसीबी ट्रिप हो गया, तो देखिए मैं अगर आपको डिस्प्ले में दिखाऊँ, देखिए डिस्प्ले में क्या दिखा रहा है, बीटीपी। मेरा zelio का और भी वीडियो है, आप आई बटन में देख सकते हैं, मैंने पूरा बताया था उसमें कि कौन सा कोड का क्या फॉल्ट है। फॉल्ट इंडिकेशन भी आ गया, ये बीटीपी भी आ गया, उसका मतलब है एमसीबी ट्रिप है, ठीक है ना। और मेरा इधर से पावर भी कट गया, देखिए मेरा लाइट भी नहीं जल रहा है, ठीक है ना। इधर यूपीएस भी ऑन है, ठीक है ना। इस पर ऑन ऑफ करूँगा तब भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, आपका एमसीबी ट्रिप हो गया, ठीक है ना। तो दिखा रहा है। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यूपीएस को पहले ऑफ़ करना पड़ेगा। ऑफ़ करने के बाद में आपको जो पीछे का एमसीबी है इसको उठाना पड़ेगा, ठीक है ना। उठाने के बाद में ये ऑटोमेटिक ऑटोमेटिक देखिए मेंस पे आ गया, चार्जिंग होगा तो चार्जिंग होगा, ठीक है ना। अभी दूसरा देख लेते हैं हम लोग।
देखिए ये बैटरी सिलेक्शन है, ये जो आपका बैटरी सिलेक्शन है, फर्स्ट अगर आप राइट से शुरू करेंगे तो आपको टी लिखा है, टी बोले तो ट्यूबुलर है, एफ बोले तो फ्लैट है, एस बोले तो आपका लोकल बैटरी नॉर्मल प्लेट है, ठीक है ना। ये लोकल बैटरी का है एस, ठीक है ना। एफ बोले तो फ्लैट प्लेट, टी बोले तो ट्यूबुलर। तो अभी तो मेरा बहुत जाम है, ठीक है ना, तो इसका तो मैं छोड़ ही दिया। हम्म, तो आपके पास अगर टॉल ट्यूबुलर बैटरी है तो टी पे रखेंगे, फ्लैट बैटरी है एफ में रखेंगे, अगर लोकल बैटरी तो एस में रखेंगे। ये सबसे महत्वपूर्ण यूपीएस मोड, इको मोड, ठीक है ना। तभी तो मेरा इको मोड में है, ठीक है ना, तो इको दिखाएगा, ठीक है ना। तो मैं और एक फॉल्ट दिखा देता हूँ आपको। देखिए जैसे मैंने setting चेंज किया ना, इधर देखिए setting चेंज किया ना तो ऐसा आ गया, ठीक है ना। एफ एल में setting चेंज किया, थोड़ा टाइम लगता है उसको, वो ऑटोमेटिक लेगा, ठीक है ना। तो अगर आप setting चेंज करेंगे उसका रनिंग टाइम कंडीशन पे तो ऐसे दिखाएगा। अभी देखिए इको मोड आया है, ठीक है। तो अभी मैं इसको पीछे से वापस करूँगा तो देखिए फिर से वापस वो setting लेने पे थोड़ा टाइम लेता है। तो एफ एल ए का मतलब है आपने कुछ setting चेंज किया उसका ऑन टाइम में, वो थोड़ा टाइम लेगा। टाइम लेने के बाद ऑटोमेटिक वो setting सेव करके फिर आपके यूपीएस को स्टार्ट करेगा, ठीक है ना। अगर आप इसको ऑन ऑफ भी करेंगे तब भी कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, वो पहले setting को सेव करेगा। ये अगर आया आपका डिस्प्ले में, ठीक है ना, setting सेव किया, देखिए बैटरी पाँच मिनट में चार्ज होगा, मेन से आ गया। ये देखिए अब यूपीएस मोड पे, अगर इको मोड नहीं रहा डिस्प्ले में तो मीन्स यूपीएस मोड पे। अब इको मोड यूपीएस मोड क्या है ये, अगर इको मोड रहा, इको मोड में क्या है, 150 से लेके 270 तक, ये यूपीएस का 150 से लेके 270 तक अगर वोल्टेज कम ज़्यादा होता है तब तक आपको मेंस को बाईपास करेगा, ठीक है ना, वो बैटरी को चार्ज करेगा, ठीक है ना। अगर 150 से नीचे होता है तो यूपीएस मोड पे आएगा, 150 से अगर नीचे होता है तो यूपीएस मोड पे आएगा, और 270 से ज़्यादा होता है तब यूपीएस मोड पे आएगा। और इसके बीच में जो गैप है उसमें आपका यूपीएस को चला के रखेगा, ठीक है ना। ये है इको मोड। यूपीएस मोड में क्या होता है, यूपीएस मोड में ये होता है 180 से लेके 250 बट 260 तक, ठीक है ना, 250 और 260 तक ये आपका you means bypass करेगा और चार्जिंग करेगा। जैसे ही 180 से नीचे और 260 से ऊपर जाएगा ये बैकअप मोड में आ जाएगा, ठीक है ना। यही है फंक्शन यूपीएस मोड और इको मोड। उसमें कुछ भी आपको फ़र्क नहीं पड़ेगा कि जैसे करंट गया तो जो लाइट जो फ्लिकरिंग होकर मीन्स ऑफ होके ऑन होता है उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। क्योंकि कभी कभी बोलता है बहुत आदमी कस्टमर लोग कि यूपीएस मोड इको मोड, ठीक है ना। तो इसका मतलब यही है कि उसका वोल्टेज का जो चार्जिंग टाइम और आपका बाईपास टाइम, ठीक है ना, वो सब दिखाता है। उसमें यूपीएस का जो करंट जाने के बाद जो लाइट जो ऑफ होके ऑन होना, उससे कोई उसका लेना देना नहीं है। उसका इतना ही लेना देना है कि बस चार्जिंग का और बाईपास का, ठीक है ना। तो आपके पास अगर कंप्यूटर सिस्टम है तो उसकी यूपीएस मोड पे रखिए, ठीक है ना। तो 180 से 260 के बीच में वो बाईपास करेगा। इससे अगर ऊपर कम ज़्यादा होगा तो यूपीएस में चलाया तो आपका कंप्यूटर सिस्टम ओके रहेगा, ठीक है ना, आप रखना चाहते थे। अगर आपके पास कंप्यूटर नहीं है, नॉर्मल घर है, नॉर्मल घर में तो लाइट फैन तो ऐसे चलता ही है one fifty, one sixty, one seventy तक, ठीक है ना। तो उसको आप इको मोड में रख सकते हैं, ठीक है ना, तो उसमें कोई फ़र्क है। आप देखिए आपका मर्ज़ी, ठीक है ना। अगर आपका सिटी में है तो, तो आप यूपीएस मोड पे ही रखिए, क्योंकि उधर इतना वोल्टेज लो नहीं होता है। अगर आप विलेज में तो, तो आपको इको मोड में ही रखना पड़ेगा, क्योंकि उधर आपको यूपीएस मोड में रखेंगे तो बैटरी चार्ज ही नहीं होगा, ठीक है ना, क्योंकि उधर वोल्टेज फ्लक्चुएशन का बहुत आ, कम ज़्यादा होने का बहुत वो होता है। तो ठीक है, आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो हम लाएंगे एफ एल ए का। देखिए फिर से आ रहा है, इस setting के अंदर से अभी तक सेव नहीं हुआ, ठीक है ना। तो कुछ फॉल्ट बता रहा है setting में, इसको ठीक कर लूँगा। वो थोड़ा पूरा पुराना यूपीएस है हमारा, ठीक है ना। आपका नया यूपीएस में फॉल्ट नहीं दिखाई देगा, ये पुराना यूपीएस है मेरा, ठीक है ना। और इसका कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, बस setting चेंज हुआ, कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा इसका, ठीक है ना। तो नेक्स्ट वीडियो लाएंगे हमारा zelio वाईफाई है ना, ये तो zelio है नॉर्मल। दूसरा वीडियो आएगा मेरा zelio वाईफाई का, कि इसको मोबाइल के साथ कैसे कनेक्ट करें। zelio का दूसरा एक मॉडल आता है जिसके जो डिस्प्ले है ना, ये आपको मोबाइल पे दिखाई देगा, उसको वाईफाई के कनेक्ट करने के बाद में कि बैकअप कितना है, आपका लोड कितना है, पावर गया कि नहीं, बैटरी चार्जिंग कितना है, कौन सा, सब कुछ दिखाएगा। नेक्स्ट वीडियो में वही लाऊंगा, ठीक है ना। तो तब तक का वेट कीजिए, धन्यवाद।